आईए दोस्तों तहकते हुए अंगारों को रेशम की डोर से बांध कर हवाओं में लहरा देना आसान हो सकता है या तपते हुए सहराओं में पत्थरों को निचोड़ कर धूलों को महका देना सहल हो सकता है लेकिन जैसी शायरी हमारे शरीफ कुरेशी साहिब करते हैं मैं समझता हूँ के ऐसी शायरी हरकस और नाकस के बसकी बात नहीं है आईए जोरदार इस्तक्बाल करते हैं जनाब शरीफ कुरेशी साहिब का जो फत्यगर से तश्रीफ लाए हैं कि नजर उठा के बड़ों को कभी नहीं देखा हमास मान को पानी में देख लेते हैं आईए इस्तक्बाल करते हैं जनाब शरीफ कुरेशी जो फत्यगर से तश्रीफ लाए है बहुत बहुत शुक्तिया साथ मौजजज हाजरीन और हमारे मौजजज शौरा किराम डाइस पर बैठे हुए मैं जनाब सद्र साथ से इजाज़त का पासदार हूँ आज़े अगर साथ से भी अता किजी हुद्या वर्की तश्रीफ नहीं वालूगा वर ना स्यासि मैं शेयर सुनाओगा आपको बहुत ही तंव वक्त में पाच्छे शेयर सुनागा अधा कि अगर्जल ही शुरू से शुरू करता हूँ मतला सुमात फर्माईए अगजर का जी हमात अनगुष आ के बेटे न थे के जाने लगे बहुत अच्छी आ के बेटे न थे के जाने लगे आते आते जन्हें जमाने लगे आ के बेटे न थे के जाने लगे वा क्या कहने समार फर्माई शेर जी अता कीजी हाए मजबुरियां मुहबत के आए मजबुरियां मुहबत के रोना पाए तो मुस्कराने लगे आते आते जन्हें जमाने लगे आए के बेटे न थे के जाने लगे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत शुक्री क्या कहने आपने है सब से हमारे शेर सुन रहे हैं दो ती शेर और समात रमाएं अधा कीजी अधा कीजी कुराजी साहब आके बेठे न थे के जाने लगे वक्त ने ये दिन भी दिकाए है वक्त ने ये दिन भी दिकाए है जो हसाते थे वो रूलाने लगे बहुत अच्छे बहुत अच्छे वो रूलाने लगे और कुछ नई रशनी के मत वाले कुछ नई रशनी के मत वाले आप अपना ही घर जलाने लगे बहुत अच्छे ठीक है